विप्रलंभ शृंगार की दृष्टि से जब हम उर्मिला के विरह पर, उसके वियोग की अवस्थाओं पर दृष्टि डालते हैं तो मैथिलीशरण गुप्त की महाकाव्यात्मक रचना साकेत के वैशिष्ट्य पर भी विचार करते हैं। उर्मिला जैसा व्यक्तित्व, उर्मिला जैसी तपस्विनी, यति जीवन यापन करने वाली उर्मिला पूरे अयोध्यापुरी में कोई अन्य विरहिणी उर्मिला जैसी दिखाई नहीं देती। वह अपना समय व्यतीत करने के लिए चित्र निर्माण में लगी रहती है। चित्र रचना का यह जो मनोभाव है, यह जो एक बहाना है जिसमें वो अपने समय को बिताना चाहती हैं, उसी कार्य में निमग्न रहकर वो सुंदर सुंदर चित्रकला का निर्माण करती हुई प्रतीत होती हैं, दिखाई देती हैं। पक्षियों ने भी अपना एकाकार उर्मिला के जीवन से भली भांति कर लिया है। तोता भी उन्हें उदास देखकर कहता है, हाय, उठो न रानी। उर्मिला जब तोते से पूछती है, कह विहग, कहाँ है आज आचार्य तेरे? प्रत्युत्तर में तोता बोलता है, सचमुच में गया मैं तो अहेरी नए वे यह दूत हरणी क्यों छोड़ गए वे? तोते से संवाद उर्मिला की उस सहृदयता का द्योतक बनता है। उस विरहानुभूति की सात्विक भावनाओं को अभिव्यक्त करने वाला प्रतीत होता है। वियोग और दुख की दशा में आत्मीयता का भाव स्वतः बढ़ जाता है। वैसी ही ममत्व मिलने की दुखी हृदय अनायास उमड़ते हुए उस अनुभूति से जुड़ता है। तभी उर्मिला का स्नेह भी अपने समीप रहने वाले सभी प्राणियों पर उमड़ पड़ता है। कोक शोक मत कर हे तात, क्योंकि कष्ट में हूँ मैं भी तो सुन तू मेरी बात। कि मैं भी तो उसी पीड़ा का सामना कर रही हूँ, उसी वेदना से गुजर रही हूँ, इसलिए तुम उनके वनगमन की चिंता न करो, शोक न करो। उर्मिला को पूर्व मिलन की स्मृतियाँ विह्वल करती हैं। अपने प्राचीन जीवन के माधुर्य को स्मरण करके उनकी व्यथा द्विगुणित हो जाती है। ऐसे में जब कामदेव उन पर आक्रमण करता है तो वह दीन होकर प्रार्थना करती हैं, मुझे फूल मत मारो, मैं अबला बाला वियोगिनी, कुछ तो दया विचारो। उर्मिला के विरह वर्णन में ऊहात्मकता के दर्शन भी यत्र तत्र होते हैं। उर्मिला अपनी सखी से कहती हैं, करती है तू शिशिर का बार बार उल्लेख, पर सखी मैं जलसी रही धुआंधार यह देख। वो जो सूफी काव्य में हमें जिस प्रकार के विरह का वर्णन मिलता है, उसी प्रकार की कुछ कुछ अभिव्यक्ति गुप्त जी करते हैं कि उर्मिला को अपनी देह जो है वो दग्ध सी प्रतीत होती है, उसमें से धुआँ निकलता हुआ दिखाई देता है। इस तरह उर्मिला कोहरे को देखकर विरह ताप में स्वयं के जलने का अनुमान करती हैं। जब नाइन उर्मिला के बालों को संवारने का काम करती है तो उर्मिला खींच कर कहती हैं, नाइन रहने दे तू, तेल नहीं चाहिए मुझे तेरा, तनु चाहे रूखा हो, मन तो सुस्नेह पूर्ण है मेरा। अब ये जो अनुभूति है, ये वास्तव में अतुल्य है, अनुपम है। वो कहती हैं कि मेरे मन में जो स्नेह है अपने पति के प्रति, लक्ष्मण के प्रति, वह तो सदा सर्वदा इस मनोमस्तिष्क में रहता ही है। इसलिए तू मुझे अगर संवारे या न संवारे, मेरे बालों को सुसज्जित करे या न करे, इससे क्या फ़र्क पड़ता है? उर्मिला वियोग में किसी की बात मानने को तैयार नहीं होती। जब सखी सुलक्षणा उन्हें दर्पण दिखाती है तो उर्मिला कहती है, मेरी दुर्बलता क्या? दिखा रही तू अरी मुझे दर्पण में? देख निरख मुख मेरा, वह तो धुंधला हुआ स्वयं ही क्षण में। विरह में उर्मिला ने हँसी के साथ साथ भोजन भी त्याग दिया है। उसके चेहरे पर वह जो मुस्कुराहट थी, वह जो स्मित था, वो गायब हो गया। लेकिन विरह में, वियोग में, पति की स्मृति में उसे कुछ भी ग्रहण करना, कोई खाद्य पदार्थ अच्छा नहीं लगता, मन को भाता नहीं, वह उन्हें त्यागती है। लाई है क्षीर क्यों तू, हठ मत करियो, मैं पीऊँगी ना आली। मैं हूँ क्या हाय, कोई शिशु सफल हठी रंक भी राज्यशाली। ये जो विरोधाभास जीवन में है कि महल में रहकर भी एक रंक का सा जीवन यापन, ये वास्तव में उर्मिला ही कर सकती है।
समस्त प्रलोभन, समस्त आकर्षण, समस्त सुख सुविधाएँ, भोग, ये उपलब्ध है, किंतु सबको त्याग देती है। जीवन हेतु भोजन तो आवश्यक है ही, ऐसे में जब सखी सुलक्षणा उसे समझा बुझाकर भोजन खिलाती है, खिलाना चाहती है तो उर्मिला दुखी होकर कहती है, पीऊं ला, खाऊं ला, सखी पहन लूँ ला, सब करूँ। जीऊं मैं जैसे हो यह अवधि का अर्णव तरु, कहे जो मानू सो, किस विधि बता धीरज धरूं। अरे कैसे भी तो पकड़ प्रिय के वे पद मरूं। कोई एक ऐसा समय, कोई एक ऐसा अवसर, कोई एक ऐसा भाग्य मेरे सामने आए कि मैं अपने प्रियतम लक्ष्मण के चरण पकड़कर ये प्राण छोड़ दूँ। ये मृत्यु उनके चरणों में ही स्वीकार्य है। वो कहती हैं कि मैं कुछ भी खा लूँ, कुछ भी पी लूँ, कुछ भी पहन लूँ, लेकिन ये जो एक लंबी विरह की, वियोग की, वन गमन की अवधि है प्रियतम के, वो वास्तव में कष्टप्रद है। उर्मिला का विरह इतना दारुण है कि निराला के राम के समान उन्हें संशय बार बार घेरता है कि क्या वह कभी प्रियतम को पा भी सकेंगी। स्वप्न था वह जो देखा, देखूँगी फिर क्या कभी, इस प्रत्यक्ष को मेरा परित्राण कहाँ अभी। किंतु इस दारुण विरह काल में भी आशा का दीपक उर्मिला का साथ छोड़ने को तैयार नहीं है। उसे संपूर्ण आशा के साथ यह विश्वास है कि प्रियतम से उसका मिलन अवश्य होगा। इसलिए वो कहती हैं, री आवेगा फिर भी बसंत, जैसे मेरे प्रिय प्रेमवंत, दुखों का भी एक अंत, हो रहिए दुर्दिन देख मूख। ये जो दुर्दिन है, ये जो विरह और विछोह के दिन है, ये ज़रूर समाप्त होंगे। प्रियतम से निश्चित मिलन होगा। एक सुदृढ़ विश्वास, एक आशा उसके पास निरंतर बनी हुई है। संपूर्ण साहित्य में उर्मिला विषयक विरह अभिव्यक्ति पर जब हम दृष्टि डालते हैं तो वाल्मीकि रामायण में उर्मिला मात्र लक्ष्मण की पत्नी के रूप में चित्रित है। महाभारत, पुराण और अन्य काव्यों में भी लक्ष्मण की पत्नी के अतिरिक्त उर्मिला का परिचय कोई विशेष प्राप्त नहीं होता। आधुनिक काल में उर्मिला के विषय में विशेष सहानुभूति प्रकट की गई और सबसे पहले इसका दर्शन हमें महाकवि रविन्द्रनाथ ठाकुर के निबंध में दिखाई देता है, जहाँ उर्मिला का अपेक्षित पात्र के रूप में वो स्मरण करते हैं। एक उपेक्षित पात्र है, उसकी उपेक्षा हुई है। महाकवि रविन्द्रनाथ ठाकुर के लेख से प्रेरणा ग्रहण कर आचार्य द्विवेदी ने सरस्वती में कवियों की उर्मिला विषयक उदासीनता नामक लेख लिखा था और निश्चित रूप से आह्वान किया था लेखकों का कि उन्हें उर्मिला पर या उर्मिला जैसे चरित्र पर लिखना चाहिए।
उसी लेख से प्रेरित होकर उर्मिला उत्ताप नामक लेख भी लिखा गया। उर्मिला उत्ताप के चार सर्ग सन 1920 के पहले ही रचे जा चुके थे, किंतु बाद में गुप्त जी ने अपनी रचना को संपूर्ण रामकथा का रूप दिया और उसे साकेत के नाम से प्रकाशित करवाया। रामकथा में उर्मिला जैसे गौण पात्र को जितनी प्रमुखता दी जा सकती थी, गुप्त जी ने उसे देने का भरपूर ईमानदारी से प्रयत्न किया। मैथिलीशरण गुप्त ने साकेत रचना में उर्मिला के अल्पकालीन संयोग का मनोहारी चित्रण किया। उर्मिला के दीर्घ और दारुण वियोग का अत्यंत मार्मिक और प्रभावशाली चित्रण भी पूरी सफलता के साथ वो करते चलते हैं। साकेत का नवम सर्ग उर्मिला के विरही जीवन को बहुत ही मर्म स्पर्शी रूप में चित्रित करता है। गुप्त जी ने इस चित्रांकन में प्राचीन कवियों के वर्णन और उक्तियों का प्रयोग कर अपने काव्यानुशीलन का भी सुंदर परिचय दिया है। साकेत के नवम सर्ग में लक्ष्मण और उर्मिला का पुनर्मिलन भी होता है और यह हृदय द्रावक होता है। प्रथम सर्ग में वर्णित उनका संयोग सुख आह्लादकारी था। साकेत के पश्चात बालकृष्ण शर्मा नवीन द्वारा रचित उर्मिला शीर्षक से खंडकाव्य भी लिखा गया। उर्मिला खंडकाव्य में मात्र उर्मिला विषयक घटना प्रसंगों को ही लेने का लेने के कारण कवि कथानक की एकात्मकता और स्वतंत्रता को अधिक सुरक्षित रख पाने में पूरी तरह सफल हो पाया। वास्तव में मैथिलीशरण गुप्त ने जो कविताएँ लिखी हैं, चाहे साकेत हो, जयद्रथ वध हो या अन्य अनेक रचनाएँ, उन सबको देखें तो उसमें एक सांस्कृतिक मनोभाव तो दिखाई देता है। भारतीय संस्कृति के वो प्रहरी थे, उसे उन्होंने अपने काव्य का मूल आधार बनाया था, चाहे वो सामयिक विषयों की रचना हो या लोकाख्यात इतिहास, पुराण, साहित्य आदि से संबद्ध अतीत विषयक कृतियाँ हो। साकेत, जय भारत, रंग में भंग, भारत भारती, हिंदू वैतालिक, विश्व वेदना आदि इनकी अनेक ऐसी रचनाएँ हैं। भारत भारती ने तो मैथिलीशरण गुप्त को राष्ट्रकवि बनने का श्रेय दिया। जावेंगे अवश्य हम अपने ही प्रिय पितरों के पथ से, किंतु चक्र तो नहीं फंसेंगे, पूछेंगे निज रथ से। ये जो चक्र हैं रथ के, ये कहीं फंस तो नहीं जाएँगे। बंधन कर्तनार्थ पुरखों ने हमको सार दिया है, किंतु साथ ही साथ उन्होंने उसका भार दिया है। जितना उसे स्वच्छ रखोगे उतनी धार बढ़ेगी, और नहीं तो धूल हार ही अपने हाथ लगेगी। द्वापर बहुत सुंदर रचना है उनकी, जिसमें वो भारतीय गौरवशाली अतीत को संजो कर रखने, उसकी रक्षा करने, उसे आत्मसात करने की प्रेरणा देते चलते हैं।
धर्मादर्श की दृष्टि से भी गुप्त जी ने वैष्णव भावना को अत्यधिक सूक्ष्म अभिव्यक्ति प्रदान की। उनका जीवन निष्ठ प्रकट रूप में, ग्राह्य रूप में दिखाई देता है। गुप्त जी विशिष्टाद्वैतवादी बनकर हमारे सामने आते हैं, इसलिए उनके राम ब्रह्म हैं, सीता उनकी शक्ति हैं, माया है और जगत उनकी रचना है। हमको ही लेकर अखिल विश्व की पीड़ा, आनंदमयी नित नई प्रसव की पीड़ा। उदार वैष्णव भक्त के रूप में गुप्त जी हमारे सामने आते हैं। मैथिलीशरण गुप्त, उनका दृष्टिकोण सांप्रदायिक भी है, उन्होंने धार्मिक काव्य की रचना ही नहीं की, मानवतावादी काव्य भी प्रचुर मात्रा में लिखा। वह गुण किसने तोड़ा जिसमें यह जोड़ा जकड़ा था, नर झकझोर डालने को ही क्या यह कर पकड़ा था। इसी तरह मानव धर्म का काव्य भी गुप्त जी साधिकार लिखते हैं। मानव धर्म क्या है? कवि का यह जीवन आदर्श है, जिसका उल्लेख कवि के संपूर्ण वांग्मय में दिखाई देता है। मानव धर्म कवि के सृजन का आधार बनकर हमारे सामने आता है। अर्वाचीन और नवीन संस्कृति का संगम मैथिलीशरण गुप्त द्वारा प्राचीन और नवीन पीढ़ी के मध्य सामंजस्य स्थापित करने का प्रयत्न दिखाई देता है। गुप्त जी का मानना है कि समयानुकूल नई नई विचारधाराओं का प्रस्फुटन होना ही चाहिए और यदि वह मानव के विकास में साधक है तो उन्हें नई पीढ़ी को अवश्य ग्रहण करना चाहिए। गुप्त जी पारंपरिक और प्राचीन मूल्यों को आधुनिक और अद्यतन समय के अनुकूल व्याख्यायित करने के पक्षधर थे। इसलिए वो जिन जिन राष्ट्र नायकों, राष्ट्र चरित्रों को अपनी कविता में उपस्थित करते हैं, उनके माध्यम से वो आधुनिकता के संदर्भ और परिप्रेक्ष्य में उनकी व्याख्या भी करते हैं। हम कौन थे, क्या हो गए और क्या होंगे अभी, आओ विचारें आज मिलकर यह समस्याएँ सभी। धर्म और न्याय की स्थापना, उसकी पुनर्व्याख्या गुप्त जी अपनी कविता में करते हैं। साकेतकार के रूप में यज्ञ, जप, तप, व्रत, पूजा, इन सब का वर्णनोपरांत धर्म न्याय के विशेष महत्व के साथ वो प्रतिपादन करते हैं। धर्म न्याय के तहत पशु बलि का मेघनाद के युद्ध प्रसंग में कवि ने लक्ष्मण द्वारा विरोध भी करवाया। वास्तव में वैष्णव भक्ति का यह सशक्त उदाहरण है कि लक्ष्मण पशुवध का, पशु बलि का विरोध करते हैं। वह एक प्रकार से गुप्त जी की अपनी मनस्थिति का अभिव्यक्तिकरण दिखाई देता है।
न्याय धर्म के लिए लड़ो तुम, रितहित समझो बूझो, अनय राज निर्दय समाज से निर्भय होकर जूझो। यह जो प्रेरणा है, यह जो संकल्प है, यह जो आह्वान है, वह अपने पाठकों तक, देशवासियों तक, समस्त नागरिकों तक पहुंचाना चाहते हैं कि न्याय धर्म के लिए सदा लड़ना चाहिए और निर्दय समाज से निर्भय होकर जूझना चाहिए। उन्होंने वर्णाश्रम व्यवस्था का पालन किया और समाज व्यवस्था के लिए वर्णाश्रम को स्वीकार करते हुए इसकी सम्यक व्यवस्था, मनुष्य को नियम पालन, मर्यादा की रक्षा और समाज सापेक्ष आचरण, इस पर वो बार बार बल देते रहे। कवि के राम सरल जीवन और मर्यादा पालन को सामाजिक जीवन की अनिवार्यता मानते हैं, उसकी आवश्यकता मानते हैं। तभी तो वो कहते हैं, हम हो समष्टि के लिए व्यष्टि बलिदानी, हम हो समष्टि के लिए व्यष्टि बलिदानी। सृष्टि के लिए, संसार के लिए यदि व्यक्ति को अपना भी बलिदान करना पड़े तो वह स्तुत्य है, वंदनीय है। गुप्त जी नैतिकता की भी पक्षधरता करते हैं। वैष्णव भावना के फलस्वरूप राज्य का लोभ न तो राम को है और न ही भरत को। भारतीय संस्कृति भी काम और लोभ के निग्रह और नैतिकता के पालन पर बल देती है। लक्ष्मण की यह गर्वोक्ति नैतिकता पालन का जीवंत उदाहरण है। यदि सीता ने एक राम को ही वर माना, यदि मैंने निज वधु उर्मिला को ही जाना, तो इसका मतलब कि एक पतिव्रता, एक पत्नी व्रता जीवन, यह गुप्त जी के साकेत के माध्यम से एक मूल्य के रूप में प्रतिपादित होता है। राज्य के आदर्शों की स्थापना भी वो करते हैं। साकेतकार ने राजतंत्र का वास्तविक मानक रूप स्थापित किया, नियत शासक लोक सेवक मात्र। शासक वह होता है जो केवल लोक सेवा के लिए जन्म लेता है। तुलसी ने भी राजा को मुख के समान होना चाहिए, ऐसा कहा है। स्वेच्छाकारी अथवा अधिकार लोलुप राजा की स्थिति गुप्त जी ने समाप्त कर दी। ये जो लालची लोभी राजा शासक होते हैं, उनको गुप्त जी ने नकार दिया। राज्य प्र, प्रजा के लिए है और वह राजा की संपत्ति नहीं है, प्रण की थाती है। राजा वही है जो प्रजा के हित के लिए समर्पित रहे, दिन रात उसकी चिंता करे, उसकी रक्षा करे। समृद्ध अतीत भारत का गौरवशाली अतीत, उसकी चर्चा भी गुप्त जी करते हैं। संपूर्ण अपनी रचनाओं में, कृतियों में तप और त्याग को महत्व देते हैं। भुक्ति और मुक्ति के समन्वय, भौतिक समृद्धि, ज्ञान और विज्ञान की निरंतर उन्नति, इसकी चिंता वो करते हैं।
चाहे साकेत की बात करें, भारत भारती की बात करें या अन्य रचनाओं की, अन्य कलाओं का पूर्ण विकास वो देखना चाहते हैं। विदेशी लेखकों का स्वानुभाव लेखन, प्रत्येक स्थिति के व्यक्ति का कर्तव्य पालन, दैनिक जीवन का आदर्श स्वरूप, भवनों, स्तूपों और आवासों का वास्तु सौंदर्य, इन सब के विषय में वो चिंतित हैं और वैष्णव जीवन के निदर्शन के रूप में वो कहते हैं, वे आर्य ही थे जो कभी अपने लिए जीते न थे, वे स्वार्थ रत हो मोह की मदिरा कभी पीते न थे। ये भारतीय गौरवशाली अतीत का, इतिहास का दर्शन है। वे मंदिनी जल में सुकृत के बीज बोते थे सदा, पर दुख देख दयालुता से द्रवित होते थे सदा। ये था राजधर्म, यह था संत धर्म। इसीलिए रामचरित को भी वो बहुत महत्वपूर्ण मानते हैं और गुप्त जी के राम वैष्णव संस्कृति के प्रहरी हैं, पालनहार हैं, नर की ईश्वरता के उदाहरण हैं। साकेत के वाल्मीकि की यह उक्ति अत्युक्ति नहीं है, राम तुम्हारा वृत्त आप ही काव्य है, कोई कवि बन जाए सहज संभाव्य है। कवि ने विश्वास के बल पर राम को अवतार माना। बुद्धिवाद के प्रभाव स्वरूप उन्हें मानव का ही रूप प्रदान किया। वे शील, शक्ति और सौंदर्य से युक्त आराध्य हैं। शील के भी, शक्ति के भी और सौंदर्य के भी वो समन्वय हैं। धर्म संस्थापन उनका कार्य है और लोक कल्याण और वैष्णव संस्कृति की प्रतिष्ठा यह उनका कर्तव्य है। इसलिए गुप्त जी के राम अपने संबंध में कहते हैं, मैं आर्यों का आदर्श बताने आया, सुख शांति हेतु मैं क्रांति मचाने आया। सुख और शांति लक्ष्य है, ध्येय है, उद्देश्य है। हो आए अभय वे जिन्हें की भय भासित है, मैं आया जिसमें बनी रहे मर्यादा। सुख देने आया, दुख झेलने आया, मैं राज्य भोगने नहीं भुगाने आया। भव में नव वैभव व्याप्त कराने आया, संदेश यहाँ मैं नहीं स्वर्ग का लाया, इस भूतल को ही स्वर्ग बनाने आया। ये राम का चरित्र है जो इस पृथ्वी पर अपने अवतरित होने का प्रयोजन स्पष्ट करते हैं कि मैं आप सबको स्वर्ग की ओर ले जाने के लिए नहीं या स्वर्ग का संदेश देने के लिए नहीं, अपितु इस पूरे भूतल को ही राम राज्य के माध्यम से स्वर्ग बनाने का संकल्प लेकर उपस्थित हुआ। लक्ष्मण पारंपरिक वैष्णवत्व के अनुगामी हैं।
श्रेष्ठ पति हैं, ललित कला के प्रशंसक हैं, अपने प्रेम को त्याग और तपस्या द्वारा समुज्वल सात्विक धरातल प्रदान करते हैं। गुप्त जी ने भले ही लक्ष्मण के शूर वीरत्व को प्राधान्य न दिया हो, किंतु उन्होंने लक्ष्मण मुख से स्वयं के प्रति उक्ति निश्रित करवा दी है, मेरे लिए विषाद व्यर्थ है, धन्य मैं। गुप्त नहीं हूँ, सतत सजग चैतन्य में। मैं तो निज भव सिंधु कभी का तर चुका, रामचरण में आत्मसमर्पण कर चुका। शूरवीर हैं लक्ष्मण, हम जानते हैं, किंतु राम के लिए वो आत्मसमर्पण कर देते हैं। भरत भी वैष्णव संस्कृति के आलोक पुरुष बनकर आते हैं। भरत को साधु व्यक्तित्व के रूप में एक रूपता सहित प्रदान करते हुए उनके व्यक्तित्व को उद्घाटित करने का काम कवि करते हैं। राम स्वयं उनके श्रेष्ठत्व की व्यंजना करते हुए कहते हैं, उठ भाई, तुल सका न मुझसे, राम खड़ा है, तेरा पलड़ा बड़ा भूमि पर आज पड़ा है। वास्तव में भरत के व्यक्तित्व को बहुत बड़ा बना देते हैं। भरत सात्विक प्रवृत्तियों के व्यक्ति हैं तथा तपस्वी के रूप में हमारे सामने उपस्थित होते हैं। भरत की मातृभर्त्सना में लोक भीरुता, धर्मनिष्ठा, आत्मग्लानि और भ्रातृभावना का चरमोत्कर्ष दिखाई पड़ता है। वे राम की प्रतिकृति बनते हैं। मिले भरत में राम हमें। मांडवी की भरत के संदर्भ में सार्थक उक्ति यह द्रष्टव्य है, नाथ न तुम होते तो यह व्रत कौन निभाता, तुम ही कहो। मनुष्यत्व का सत्व तत्व यो किसने समझा, बूझा है, सुख को लात मारकर तुमसा कौन दुख से पूछा है। बताओ कैसा अद्भुत चरित्र गुप्त जी निर्मित करते हैं। तुलसीदास जी की यह उक्ति होती नहीं जो जग जन्म भरत को, जो कही जो कभी कहत कृपान धार मग चली आचरत बस को। साकेत के भरत पर भी साक्षात चरितार्थ होती हुई दिखाई देती है। भरत का संन्यस्त जीवन और विरक्त आचरण वैष्णव संस्कृति का ही पालक बनकर हमारे सामने उपस्थित होता है। सीता भारतीय गरिमा की प्रतिमूर्ति बनकर साकेत में आती हैं। मैथिलीशरण गुप्त के कृतित्व में सीता के चरित्र की नवीन सृजित रेखाएँ दृष्टिगत होती हैं। सीता माता थीं, आज नई धज धारे। मैथिलीशरण गुप्त भारत लक्ष्मी की गरिमा उन्हें प्रदान करते हैं। राम और सीता को उन्होंने वैष्णव प्रभाव के कारण धीराम्बल इला कहा है। सीता का जीवन परिपूर्ण है, किसी भाव या अभाव से उन्हें क्लेश या संताप नहीं है। उनके स्वावलंबी जीवन का यह वैशिष्ट्य है, औरों को, औरों के हाथों यहाँ नहीं पलती हूँ, अपने पैरों पर खड़ी आप चलती हूँ। श्रम वारी बिंदु फल, स्वस्थ शक्ति फलती, अपने अंचल के व्यंजन आप झेलती हूँ।
सीता का राम के प्रति दृढ़ प्रत्यय, अनन्य निष्ठा, अखंड प्रेम द्रष्टव्य है। यह प्रेम शक्ति की उन्हें समस्त कष्ट झेलने की सामर्थ्य प्रदान करने की बात करती है। वह वन में भी सुख से रहती हैं और हनुमान जी से कहती भी हैं, करें न मेरे पीछे स्वामी, विषम कष्ट साहस के काम, यही दुखिनी सीता का सुख, सुखी रहें उसके प्रिय राम। वो कहती है कि मेरे कष्ट से वो कष्ट का सामना न करें, वो दुखी ना हो, उनके सुख में ही मेरी पीड़ा समाप्त हो जाएगी। तेरे धन में घनश्याम, मेरे धन में धनते घनश्याम ही जानेगा यह अरि भी अंध, इसी जन्म के लिए नहीं है राम जानकी का संबंध। इसी तरह उर्मिला जो एक आदर्श पत्नीत्व का प्रतीक है, साकेत, जिसको केंद्र में रखकर यह रचना लिखी गई, उस उर्मिला के वर्णन में अनिंद्य सौंदर्य से प्रारंभ करते हुए कवि आदर्श पत्नीत्व के रूप में उर्मिला के व्यक्तित्व को उद्घाटित करता है। खोजती हैं किंतु आश्रय मात्र हम, चाहती हैं एक तुमसा पात्र हम, आंतरिक सुख दुख हमें, हम जिसमें धरें और निज भव भारियों हल्का करें। जाति गौरव की बात भी गुप्त जी करते हैं। वैष्णव भक्ति का प्रभाव मैथिलीशरण गुप्त के जीवन, व्यक्तित्व और कृतित्व पर आद्योपांत यत्र तत्र सर्वत्र दिखाई देता है। राष्ट्र प्रेम, जाति गौरव, प्रतिज्ञा पालन, पौराणिक पात्रों के चरित्र का उद्घाटन, धर्म और ईश्वरीय आस्था, ये सब कुछ उनकी समस्त रचनाओं में दिखाई देता है। इसलिए एक वैष्णव भक्त के रूप में मैथिलीशरण गुप्त हमारे सामने आते हैं। इसीलिए राम के प्रति, सीता के प्रति, लक्ष्मण और उर्मिला के प्रति, भरत आदि पात्रों के प्रति उनका जो समर्पित भाव है, वो बहुत स्तुत्य भाव से हमारे सामने उपस्थित होता है। लोक शिक्षा के लिए अवतार जितने, जिसने था लिया, निर्विकार निरी होकर नर सदृश कौतुक किया। राम नाम ललाम जिसका सर्व मंगल धाम है, प्रथम उस सर्वेश को श्रद्धा समेत प्रणाम है। इसी तरह वैष्णव भावना का श्रेष्ठ काव्य झनकार भी वो लिखते हैं, जिसमें धर्मों, संप्रदायों मत मतांतरों और विभिन्न संस्कृतियों के प्रति सहिष्णुता का भाव, समन्वय की भावना यह उनके काव्य में दिखाई देती है। वैष्णव भावना से ओतप्रोत उनकी रचनाओं में गीत तत्व भी है। गुरुकुल और काबा करबला में कवि के उदार धर्म दर्शन का प्रमाण भी मौजूद है। इस शरीर की सकल शिराएँ हो तेरी तंत्री के तार, आघातों की क्या चिंता है, उठने दे ऊँची झनकार, नाचे नियत प्रकृत सुर साधे, सब सुर हो जन सजीव साकार, देश देश में काल काल में उठे गमक गहरी गुंजार, कर प्रहार हाँ कर प्रहार तू, भारत नहीं, यह तो है प्यार। प्यारे और कहूँ क्या तुझमें, प्रस्तुत है, मैं हूँ तैयार, लय बंद जाए और क्रम क्रम से सम में समा जाए संसार। इस तरह से हम देखते हैं <clears throat> कि भारतीय पौराणिक संपदा के प्रति, गौरवशाली अतीत के प्रति, वैष्णव भक्ति के प्रति और पुरा आख्यानों को, पुरा चरित्रों को पुनर्प्रस्तुत करने के प्रति गुप्त जी का जो भाव है, वो उनकी समस्त रचनाओं में उद्घाटित होता है। उन्होंने महाभारतीय आख्यानों को भी उठाया, स्वतंत्रता के प्रसंगों में वो उसको जोड़कर वो प्रबंध शैली में सुनियोजित ढंग से उन्हें प्रस्तुत करने का काम भी उन्होंने किया। वो भारतीय पौराणिक संपदा के पुनर्आख्याता के रूप में, चाहे वो जय भारत रचना हो या अन्य रचनाएँ, उन्होंने तमाम ऐसी रचनाओं में, तमाम ऐसे काव्य उद्धरणों के माध्यम से हम सबको प्रेरित किया, जागरूक किया और भारतीय गौरव के प्रति समर्पित रहने का भाव हम सबके मनोमस्तिष्क में संचरित किया। मित्रों, इस विषय को यहीं विराम देते हैं। पुनः आपके समक्ष एक नए विषय के साथ उपस्थित होंगे। आज्ञा दीजिए। नमस्कार।